सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी दौलत तो विरासत में भी मिल सकती है, लेकिन पहशान अपने दम पर ही बनानी पड़ती है कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, और क्यों कर रहा है, इन सबसे जितना दूर रहोगी, उतने ही खुश रहोगी सबसे पहले कठीन काम करना चाहिए, असान काम अपने आप होते जाएंगी आज का पंचांग 16 जन्वरी 2021 देंश शनी मार पौश मास के शुक्लपक्च के त्रीतिय तिथी, सुबद 7 बचकर 46 मिलड तक रहेगी इसके उपरांथ 4 तिथी प्रारम होचाएगी शद भीशा नामक नक्षत्र सुबद 6 बचकर 9 मिलड तक रहेगी इसके उपरांथ पूर्व भाद्र पदा नामक नक्षत्र प्रारम होचाएगी आज का राहू काल अर्था दिन का सबसे असुपसम में सुबद 9 बचकर 55 मिलड से 11 बचकर 16 मिलड तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्था दिन का सबसे सुपसम में दोपहर 12 बचकर 15 मिलड से 12 बचकर 58 मिलड तक रहेगा आज चंद्रमा कुम राशी पर संचार करेगी और आज शूर्य मकर राशी पर रहेगी कुमरा से 16 जनवरी 2021 दें शनीवार आज अपने गुस्से के कारण तुरंद प्रतिक्रियत दीने के मूड में है लेकिन आपके लिए सुझाविया है कि अपने दिमाग को सांथ रख कर गंभीरता से सूचे आपके पास अच्छी संचार कुसलता है और इसे अपने लाप के लिए इस्तमाल करी तनाव घटाने के लिए किसी सहासी के आत्रा पर जा सकती है लेकिन सारिक आनन के चक्कर में ना पड़ी यात्रा की योशनाओं को फिर से बनाने या रत करने के आवशक्ता हो सकती है वर्तमान में पैसे की तंगी हो शकती है इसे लिए कम खर्श करें प्रीजनों और परिवार के साथ इंसान पलों का मचा लिए अराम के लिए समय निकाले और स्वास्ते की आवशक्ताओं का भी दिहार रखें आज के दिन मिश्रित फल देने वाला है इसे लिए खास ख्यार रखें मन के अनुशाद जीवन के प्रति अपना रवया बदले आप अपने भौतिक दुश्री कोड को बदलने की भी कोशिश करेंगे दुनिया में अच्छे लोगों की कमी नहीं है जो आपकी मदद कर शकते हैं और आपको प्रेरित कर शकते हैं बस आपको उन्हें ढूंडना है अच्छा आपके अधिकतर काम योजनबन तरीके से संपन्न होंगे तथा आपको अच्छे सफलता हासिल होगी किसे साराहनिय कार्य की वज़े से आपको समाच में मान सम्मान मिलेगा यूव वर्ग तथा विध्यार्थी अपने करियर को लेका सजक रहेंगी किसे नए काम के शिरुवात करते समय आपको कटनाईयों का सामना होगा लेकिन काम जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा वैसे आपका आत्म विश्वास बढ़ेगा और काम से सम्मंधित तकलीफ भी दूर होगी पिताजी की आप पर खास मरशी बनी रहेगी काम से सम्मंधित बातों में आपको योग्य दृष्टी प्राप्त होने की वज़े से दुश्रों को मार्ग दरशन दे पाना आपके लिए शंभव होशकता है आपके दुवारा लियक पोई भी निर्ने पार्टनर के दुवारा थोपने की कोशिश न करें मसालेदार शब्दों के सेवन की वज़े से अपच्छे की तकलीफ हो शक्ती है दिहार रखें किसे के साथ बहस में उलजना आपको नुक्षान देगा बहतर होगा कि अपने काम से ही मतलब रखें किसे मुल्यवान वस्तू के खोने की आशंका है अपने चीचों की रक्षा खुद करें भाई बेहनों के साथ मधूर भाई बेहनों के साथ संबंध मधूर बना कर रखने से संबंधों में और अधिक नस्दी किया आएगी बात करते हैं लव लाइफ की अविवाहित वैक्तियों के लिए कोई अच्छा रिस्ता आने से परवार में खुशनुमा महर रहेगा प्रेम संबंधों में भी प्रगाड़ता आएगी आप और आपकी साथी केले आज जीत की इस्थिती बनी हुई है आपकी कामोग भावना आप पर हावी है जिसके कारण आप मज़बूर है इसी तरह कि आप दूसरी तरह भी विद्यमान है सचेत रहें और पूछें आपनी रास नहीं लोटेंगे सिर्फ एक छोटी से कोमल और देखभल वाले दुश्टी कोड की आवशकता है और वैसे भी आप एक समसदार साथी है अव वक्त आचुका है जब आप नए सीरे से अपने जीवन की शिड़वात करेंगे परिवार पिता और सिक्षकों पर आय संकर्ट के कारण याता की योशना रत करनी पड़ सकती है रिस्ते को शुधारने के लिए कुछ ऐसा करेंगी प्रेम कहानी एक रोमेंटिक मोड ले ली अच्श प्यान में सफलता और अशफलता दोनों का सही योग है बस आपके नशरिये पर निर्भर करता है अपने जीवन सेली को बदल लिए इससे रोमेंटिक रिस्ते पर एक सकारात्म प्रभाव पैदा हो शकता है इससे अपने साथी के प्रती आकाशन और अंतरंगता की वृद्धी में मदद मिलेगी इसका प्यार और महबबत के मामलों में आज के दिन बेहर शुखद रहेगा बात करते हैं करियर की कल इस समय आपके प्रात्मिकता रहेगी आप महत्वा कांग्छी हैं और आपके इसे गुड़ से आपकी कमपनी को फायदा होगा परवार या भाई बहन की परशानियों से आप स्वयम को आज दूर रखना चाहिंगी या तक योशना में विलम हो शकता है अपने लक्षों पर ध्यान केंदित करें और इसके अनुशार ही कारी करी योशना ये बदलती हैं नए मौके पैदा होते हैं और परिस्थीतियां जीवन में अप्रत्यासित मोड लाती है अपने कारी इस्थल में दशीला रवय अपनाए आने वाली प्रेजेंटेशन और बैठकों की खास दिहान दे आप जो भी करें उसमें आनन मैसूस करें यही आज का मंत्र है अपने बेकार हो गए प्रयासों से निराशना हूँ आपको फिर से खड़े होकर प्रयास और काम करने की जवरत है बेशक आपके दोरा दी गए जानकारियों से एहम मुद्दों का हल ना निकला हूँ लेकिन आपको इससे कुछ जटील विवरणों की एक बेहतर जनकारी मिलेगी आप आज के दिन का आनन लें क्योंकि अतीत के निवेश आपको आर्थिक रूप से लाब होगा कारे छेत्रे में सभी काम विवस्तित रूप से पूरे होते चाहेंगी परन्तु इष्ठाप और स्तकर्मियों के काम में ज़्यादा टोकर टाकी करना और ज़्यादा अनुशाशन बनाना उनकी कारे छमता को प्रभावित कर शकता है बेहतर होगा की दोस्ताना वैभार बना कर रखें बात करते हैं सेहत की पेश सम्मंधित कोई तकलीफ हो शकती है घर और ओपिस में भी लगतार तनाव ग्रस्त रहने से आपकी सेहत पर असर पड़ रहा है और आपकी सोचने और इस पश्टन निर्ना लेने की शमता भी इससे प्रभावित हो रही है आपको यह समझना होगा कि इस समझना के जड़ आपकी हद तक एक रास होचू के रूटिन आदेते ही हैं नियमित रूप से सूबा की सेहर पर जाने से आपको फायदा होगा इससे आपके शरीर और उर्शा को ताजगी मिलेगी आज का उपाए आज अब शनी देव जी के समक्ष चमेली के तेल से दीपक जलाएं शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमें इसस सकरात्मक सोंच के साथ आगे बढ़ते रहे आपका देश शुब हूँ